मुझे डर लगता था कि मैं बात करूँगी तो मेरी जो सास ससुर है, मम्मी पापा जी, वो नाराज़ हो जाएंगे, तो मैंने डर की वजह से कभी बात नहीं की।
फ्रेंड्स, आज जो लोग सपना के ससुर जी पे बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाते हैं, बहुत गलत सलत बातें करते हैं, ये वही ससुर जी है जिन्होंने सपना की एक टाइम पे इतना ज़्यादा सपोर्ट किया था कि सपना खुद।
जो उन्होंने किया तो मेरे को डर लगता था कि ससुराल वाले वो मुझसे नाराज़ नहीं हो जाए अगर मैं मम्मी से बात कर लूँगी तो, क्योंकि उन्होंने वो जो किया।
जी हाँ दोस्तों, कि सपना के जब मायके वाले और ससुराल वालों में एक छोटी सी बात को लेके बहुत ज़्यादा विवाद हो गया था, मामला यहाँ तक हो गया था कि सपना ने मायके जाना छोड़ दिया था, मायके वालों ने सपना से मिलने आना छोड़ दिया था। तो कहीं ना कहीं इन लोगों में बहस इतनी ज़्यादा हो गई थी और कुछ जो इनके रिश्तेदार हैं उन्होंने भी आपस में आग लगाया था, तो दोनों फैमिली में रिलेशंस बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे। तो सपना के ससुर जी ने फिर कुछ दिनों बाद सपना को कहा था कि अपने मायके वालों से बात करो, वो भी माँ है, तुमने बातचीत करना बिल्कुल बंद कर दिया और सॉरी भी बोल देना, क्योंकि सपना गुस्से में अपनी मम्मी को और अपने भाई को बहुत ही गलत बातें सपना ने बोल दिया था। क्योंकि सपना के भाई की एक छोटी सी गलती के कारण सपना इतनी ज़्यादा नाराज़ हो गई थी, जो कि कहीं ना कहीं सपना की जगह भी सही बात है। पर उन लोगों ने जानबूझ के, जितना मुझे नॉलेज है, उन लोगों ने जानबूझ के ऐसा कुछ नहीं किया था। इतनी सी बात का तिल का ताड़ बनाया गया था। और कुछ तो हमारे रिलेशंस वाले भी ऐसे होते हैं जो मौके का पूरा का पूरा फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि सपना के जो रिलेशंस वाले रिश्तेदार हैं, आप लोगों को पता है वो कैसे हैं, वो घर में आना जाना है उनका।